नमस्कार दोस्तों, मैं ashwani pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ एक documentary BBC की काफ़ी चर्चा में है। पहले तो ये शुरू शुरू में चर्चा में आई थी तो मैंने सोचा था कि चलो ये ऐसे ही मामला शांत हो जाएगा, लेकिन ये तो बढ़ती ही जा रही है इसकी controversy, और इंडिया, यूके और पाकिस्तान में इस पर पॉलिटिक्स भी हो रही है। लोग अपने अपने हिसाब से अपनी बातें रख रहे हैं, लेकिन इसमें पाकिस्तान कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा है और यूके में भी जो पाकिस्तानी ओरिजिन के एमपी हैं वो भी ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं। BBC ने तो अपना काम कर दिया और बाकी बचा काम पाकिस्तानी कर रहे हैं। BBC के पास फाइनेंशियल सपोर्ट की ज़रूरत है। हो सकता है 2024 में इलेक्शन है, उनको कहीं से सपोर्ट मिल गया हो, उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर एक documentary बना दी। देखो, इस पर ऑलरेडी बहुत सी चीज़ें प्रकाशित हो चुकी हैं, कुछ BBC अलग से तो ले नहीं आएगा। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की साइड से बोलने की ज़रूरत नहीं है। उनके साइड से बोलने के लिए अरिंदम बागची ने, जो भारत के फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक पर्सन है, उन्होंने क्लियर कर दिया है कि ये प्रोपोगंडा documentary है और ये जो कॉलोनियल माइंडसेट है उसको उजागर करता है जो ब्रिटेन का है। ठीक है, तो मोदी जी का सपोर्ट और विरोध का तो यहाँ मैटर बनता नहीं, क्योंकि वो तो क्लियर है कि भारत के सुप्रीम कोर्ट ने उनको क्लीन चिट दी हुई है। मैटर यहाँ पे आता है कि भारत का सुप्रीम कोर्ट इंडिया का सुप्रीम है जस्टिस के मामले में, इंडिया का judiciary system का वो सुप्रीम है भारत का सुप्रीम कोर्ट। अगर उसने किसी इंसान को क्लीन चिट दे दी है तो who the hell are you कि आपने इस तरह से एलिगेशन उस इंसान के ऊपर लगा दिया और क्वेश्चन रेज करने की कोशिश कर रहे हो। बात समझ रहे हो? आप प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर डायरेक्ट अटैक कर रहे हो, वो बात समझ में आती है, चलो एक पॉलिटिक्स, पॉलिटिकली मोटिवेटेड हो सकते हो या आपका इंपीरियलिज्म का माइंडसेट है वो हो सकता है, लेकिन आप इंडियन जुडिशरी पर कैसे सवाल उठा सकते हो? इंडियन जुडिशरी उनको क्लीन चिट ना देती, फिर आप इस तरह से सवाल उठा सकते थे। सबसे बड़ा मैटर तो ये है, आप कैसी भी documentary बना लो, सुप्रीम कोर्ट का आप जो वर्डिक्ट है उसको चेंज कर दोगे क्या? नहीं चेंज कर दोगे तो हिंदू मुसलमान की इंडिया में बात करके आप करना क्या चाहते हो? एक बार हिंदू मुसलमान करके आपने बहुत ज़्यादा नुकसान करवा दिया, वैसे भी दोबारा से फिर वही करना चाहते हो। 2002 में जो भी अनफॉर्चुनेट घटनाएं हुई, काफ़ी वो गलत हुआ, लेकिन उसमें पहले ये भी तो देखो कि उस पर क्या-क्या किस तरह से प्रोसीजर वाइज काम हुआ, और उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली ये बोल दिया कि जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं उस टाइम पे वहाँ के मुख्यमंत्री थे, वो इसमें गिल्टी नहीं है। और यहाँ तक कि यूके ने भी अपना स्टांस क्लियर कर रखा है कि जो भारत की सुप्रीम कोर्ट है उसका जो वर्डिक्ट है वही सर्वोसर्वा है और उसने क्लीन चिट दी हुई है प्रधानमंत्री मोदी को। लेकिन ये BBC बीच में कूद गया और इसने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर सवाल रेज करे। लेकिन ये सवाल प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर रेज तो उसने किए हैं, देखने में लगता है, लेकिन इंडियन इंस्टीट्यूशन पे बिलीव की बात आ जाती है, भारत के सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बिलीव की बात आ जाती है कि आप उसके वर्डिक्ट जिसमें उसने क्लियर कर रखा है प्रधानमंत्री मोदी जी नॉट गिल्टी हैं, फिर भी आप किस तरह से ऐसे documentary बना सकते हो जिसमें उनको इस तरह से एक पक्ष उनका दिखाने की कोशिश कर रहे हो कि वो इनमें इन्वॉल्व थे। और दूसरी बात, इंडिया जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी कर रहा है। इंडिया इस साल में ब्रिक्स की प्रेसिडेंसी कर रहा है, इंडिया बहुत सारे इंटरनेशनल प्रोग्राम होस्ट करने वाला है। ऐसे में आप इंडिया की इमेज ये दिखाना चाहते हो दुनिया भर में कि इंडिया जी ऐसे है, प्रधानमंत्री जो मोदी जी हैं वो ऐसे हैं। बिलावल भुट्टो ने भी पर्सनली कमेंट किया था ना प्रधानमंत्री मोदी जी के ऊपर। आज उनकी एक वीडियो मैं लास्ट में प्ले करूंगा, आप देख लेना, क्योंकि पर्सनली बात आ गई है ना, तो पर्सनली बात तो बिलावल भुट्टो की भी होगी, अब तो कोई बाकी ही नहीं रहा क्योंकि उन्होंने ही रूट ओपन किया है। तो रही बात प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर इस तरह की टिप्पणी, तो यूके में भी इसके ऊपर पॉलिटिक्स हो रही है, पाकिस्तान में भी हो रही है। पाकिस्तान ओरिजिन के एमपी जो थे उन्होंने कहा कि ब्रिटिश को चाहिए कि ये हम बैक कर दें BBC को और सपोर्ट कर दें BBC को कि भाई ठीक documentary बनाई है, तालियों से स्वागत करें उनके डायरेक्टर की कि अच्छा किया आपने ऐसा बनाया और क्यों नहीं सपोर्ट कर रहे हम। तो Rishi_sunak ने लिटरली उनसे कहा कि आपको कुछ पता है नहीं, हमारा स्टांस क्लियर है, जो भारत के सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है वही सच है। और दूसरी बात यह है कि ये जो documentary है इसका कोई ग्राउंड ठीक ठाक है नहीं। जो उस टाइम पे यूके के फॉरेन मिनिस्टर थे जैक स्ट्रॉ, उनके टिप्पणी पे ये documentary बनाई जा रही है। तो एक तो यूके के लोग हो गए या अमेरिका के लोग हो गए, ये रेसिज्म में भरोसा करते हैं, पहली बात तो ये। दूसरी बात, इनसे देखा नहीं जा रहा है कि इंडिया वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गया है, इन द फ्यूचर ये बहुत आगे जा सकता है। और इंडियन ओरिजिन का प्रधानमंत्री भी इस टाइम पे यूके में है। यूके इंडिया की फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर डील होने वाली है, इसी वजह से वहाँ पर भी पॉलिटिक्स होती रहती है इंडिया को खासकर लेकर। और ऐसे में यूके की जो रिजीम है वो नहीं चाहती कि इंडिया के साथ रिलेशन ख़राब हो जाए। इसी को देखते हुए मैंने लिटरली देखा है कि एक एमपी ने इतनी तारीफ़ की है प्रधानमंत्री मोदी की जितना कि भारत के किसी सांसद ने प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ़ ना की होगी। ये एक डेढ़ मिनट की वीडियो होगी जिसमें आप देखो किस तरह से वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रेजेंट टाइम में इस प्लेनेट के one of the most powerful leader में से एक है और इंडिया के विजन के बारे में वो बातचीत कर रहे हैं।
Narendra Modi, as a boy, sold tea at his father's tea stall at a railway station in Gujarat. Today, Narendra Modi is one of the most powerful people on this planet as Prime Minister of India. The Indian Express has left the station. It is now the fastest train in the world, the fastest growing major economy in the world. It's the presidency of the G20. Today, India has a vision in the next 25 years to be the second largest economy in the world with a GDP of $32 billion. The Indian Express has left the station. It is now the fastest train in the world, the fastest growing major economy in the world. The UK must be the closest and trusted friend of partner of India in the decades ahead.
तो इस वजह से इन लोगों की बातों में कोई दम नहीं है और जिस तरह से इंडियन इंस्टीट्यूशन पे सवाल उठाया जा रहा है इनडायरेक्टली, ये बहुत गलत है। मैं बताऊं, ये हिना रब्बानी है, पाकिस्तान की स्टेट ऑफ फॉरेन मिनिस्टर हैं कुछ, तो उन्होंने कहा कि जो राना अयूब हैं उनका घर गिरा दिया गया बुलडोजर से।
We know about Rana Ayyub's houses being demolished. We know about Arundhati Roy and what she said about the polity in uh, India.
मतलब हद है।
राना अयूब का कब घर गिराएगा मुझे तो नहीं पता है, ना तो कहीं मैंने न्यूज़ पढ़ी है। ऐसे ऐसे जाहिल लोगों को पाकिस्तान ने मिनिस्टर बना रखा है। इंडिया में कभी आपने सुना कि राना अयूब का घर गिराया गया है? उन्होंने लिटरली बोला है कि राना अयूब का घर गिरा दिया, हमें मत बताओ, हमें सब पता है। उनको सब पता है पाकिस्तान में बैठ के। पता नहीं कैसे कैसे लोग रहते हैं। और रही बात बिलावल भुट्टो की, तो उनकी ये रही वीडियो।